आज शिद्दत से करो कोशिश चिराग बनने की, कौन जाने कल तुम ही से रोशन हो सारा जहां। दोस्तों, जमी सलाम करे, आसमां सलाम करे, कुछ काम करो ऐसा कि सारा जहां सलाम करे। नमस्कार दोस्तों, मैं jagdish nehra इन खूबसूरत पंक्तियों के साथ आप सबका वीपीसी प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत करता हूं। जी एन ओ, मोस्ट वेलकम, खुशामदीद, सत श्री अकाल, आप सबका हार्दिक इस्तकबाल। पिछली वीडियो में हमने <clears throat> Haryana परिचय के पहले भाग को पढ़ा था, जिसमें हमने जाना था हरियाणा का नाम, उसका गठन कैसे हुआ। जैसे थोड़ा सा मैं क्विक रिवीजन लेता हूँ, पिछली वीडियो के बारे में थोड़ा सा बताता हूँ, थोड़ा सा रिवीजन करते हैं। जैसे हमने जाना था हरियाणा का जो नाम है, इसका जो शाब्दिक अर्थ है वो क्या निकलता है। हरियाणा के शाब्दिक अर्थ को लेकर विद्वानों में मतभेद है। जैसे हरियाणा के शब्द, हरियाणा जो है संस्कृत भाषा का शब्द है, ये तो बिल्कुल सही है, संस्कृत भाषा के दो शब्दों से मिलकर बना है, हरि प्लस अयाना से मिलकर बना है, और इसका अर्थ होता है भगवान का निवास या विष्णु का निवास। इसके अलावा हरियाणा का अर्थ ये भी निकलता है श्री कृष्ण की क्रीड़ास्थली या हरा भरा जंगल कह लीजिए या शिव का घर कह लीजिए। इसके बाद हमने जाना था <clears throat> कि जो हरियाणा गठन किया गया था वो कैसे हुआ। हरियाणा जो है पंजाब का भाग था, पंजाब के अंदर भाषा को लेकर बहुत लंबा संघर्ष चला और संघर्ष को ख़त्म करने के लिए, पंजाब का विभाजन करने के लिए 23 सितंबर 1965 को संसद में एक समिति का गठन किया गया, जिसको नाम दिया गया सरदार हुकम सिंह समिति। हुकम सिंह समिति की सिफारिश पर 23 अप्रैल 1966 को शाह आयोग का गठन किया गया और शाह आयोग के रिपोर्ट के आधार पर पंजाब पुनर्गठन अधिनियम 1966 भारतीय संसद ने पारित किया और उसके आधार पर 18वां संविधान संशोधन किया गया और जिसके तहत हरियाणा देश का 17वां राज्य बना 1 नवंबर 1966 को। 1 नवंबर को हम अपना स्थापना दिवस मनाते हैं। हरियाणा को पंजाब का 35% क्षेत्रफल मिला था कह लीजिए, जो किलोमीटर में कितना है, वर्ग किलोमीटर में है 44,212 वर्ग किलोमीटर हरियाणा का क्षेत्रफल है, जो पूरे भारत में हरियाणा क्षेत्रफल के अनुसार 21वें नंबर पर है और राज्यों में हरियाणा का स्थान कौन सा है, 20वां है। इसके अलावा गठन के समय हरियाणा में 7 जिले थे और गठन के समय जो सा-, 7 जिले थे उनमें सबसे बड़ा जिला था हिसार और सबसे छोटा जिला कौन सा था, अ, जींद। इसके अलावा हरियाणा गठन के समय यानी कि हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री थे कौन, भगवत दयाल शर्मा, और राज्यपाल किसको बनाया गया था, धर्मवीर सिंह को। और सु-, अ, हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन थे, मेहर सिंह थे। और देश के प्रधानमंत्री कौन थे गठन के समय, इंदिरा गांधी। ये सब हमने पिछली वीडियो में डिस्कस किया था। अब आगे बढ़ते हैं। अगली वीडियो शुरू करने से पहले हम कुछ बेसिक बातें जानते हैं। देखिए, मैंने सबसे पहले एक मैप बनाया आप लोगों के लिए और इस मैप में इंडिकेशन किस चीज़ का, जो रेड कलर से दिखाई दे रहे हैं जिले आपको, जैसे अंबाला, करनाल, जींद, हिसार, रोहतक, महेंद्रगढ़ और गुरुग्राम, ये सात जिले हरियाणा गठन के समय थे। और आज हरियाणा में 22 जिले हैं। 22 जिलों का निर्माण कैसे हुआ वो सब इस वीडियो में पढ़ा जाएगा ट्रिक के साथ, और जिलों के ऊपर जितने भी क्वेश्चन पूछे हैं वो सारे क्वेश्चन मैं आपसे डिस्कस करूंगा। सबसे पहले शुरुआत करते हैं आज की वीडियो की इस क्वेश्चन के साथ। क्वेश्चन क्या है, महेंद्रगढ़ जिले का गठन कब हुआ? उन्नीस सौ सैंतालीस, अड़तालीस, दो हज़ार पाँच या दो हज़ार सोलह। ये पढ़ने से पहले हमें बेसिक बातों को जानना पड़ेगा। देखिए, जब हरियाणा का गठन हुआ एक नवंबर 1966 को, एक नवंबर 1966 को हरियाणा का गठन हुआ था। और हरियाणा में कितने जिले थे? सात जिले थे। गठन के समय हरियाणा में सात जिले थे 1966 में। लेकिन यहाँ पर 1966 कोई डेट नहीं दे रखी। और देखिए, एच एस एस सी जे ई के पेपर में ये क्वेश्चन पूछा गया। दोस्तों, बड़ा डीपली क्वेश्चन उसने पूछ रखा है। तो देखो, इसको हम डिकोड करते हैं। देखिए, जब हमारा देश स्वतंत्र हुआ 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, स्वतंत्रता के समय हरियाणा का जो क्षेत्र था उसमें पांच जिले थे। देश की आज़ादी के समय हरियाणा क्षेत्र में जो पंजाब का भाग था हरियाणा, उस समय उस समय हरियाणा के एरिया में पांच जिले बने हुए थे। यानी कि पांच जिले शुरू से ही थे, यानी कि पांच जिले हमारे घर के थे कह लीजिए। तो हम ऐसे याद कर सकते हैं इस, इस चीज को, स्वतंत्रता के समय, स्वतंत्रता के समय हरियाणा क्षेत्र में कितने जिले थे, यानी कि उन्नीस सौ सैंतालीस की बात कर रहे हैं, पांच जिले थे। यानी कि जो पांच जिले थे हमारे शुरू से ही थे, यानी कि घर के थे। यानी कि जो मैंने बोला है उसी से इसकी ट्रिक बन रही है, घर के, यानी कि जो पांच जिले थे ये हमारे घर के होते थे। कब? देश की आजादी के समय हरियाणा क्षेत्र में पांच जिले थे, उन्नीस सौ सैंतालीस की बात कर रहा हूं। जी से बनता है आपका गुरुग्राम, जिसको पहले गुड़गांव कहा जाता था। एच से बनता है हिसार, और ए से बनता है अंबाला, और आर से बनता है रोहतक, और के से बनता है करनाल। तो दोस्तों रट्टा मत मारना, जब देश स्वतंत्र हुआ उस समय हरियाणा क्षेत्र में पांच जिले मौजूद थे, यानी कि पांच जिले हमारे घर के थे, बाकी तो बाद में बने कह लीजिए। घर के, घर के जी से बना गुरुग्राम, एच से हिसार, ए से अंबाला, आर से रोहतक, के से करनाल। यानी कि उन्नीस सौ सैंतालीस में, 1947 में हरियाणा के अंदर पांच जिले थे।
आज़ादी के एक साल के बाद यानी कि 1948 में जिले के रूप में गठन किया गया किसका? महेंद्रगढ़ का, जो हरियाणा का सबसे दक्षिण पश्चिमी जिला है। हरियाणा के सबसे दक्षिणी पश्चिमी छोर पर महेंद्रगढ़ है और इसके तीन और क्या है? राजस्थान है। तो 1948 में बना महेंद्रगढ़। 1948 में जिले के रूप में महेंद्रगढ़ का गठन किया गया। तो जिले कितने हो गए? पांच और एक छह। अब गठन के समय कितने जिले थे? सात करने हैं। 1966 में जब हरियाणा गठन हुआ तो एक जिले का निर्माण किया गया। जिला कौन सा था? Jind. This is very very important. Haryana गठन के समय बनने वाला जिला कौन सा था? जींद। और पांच जिले पहले से मौजूद थे। स्वतंत्रता के बाद 1948 में कौन सा जिला बना? महेंद्रगढ़। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहेगा? महेंद्रगढ़ जिले का गठन कब हुआ? तो आंसर रहेगा 1948, ये आंसर रहेगा। सैंतालीस में पांच जिले थे हमारे, घर के से याद कर सकते हो, घर के थे हमारे, कह लीजिए गुरुग्राम, हिसार, अंबाला, रोहतक और करनाल, ये सैंतालीस में मौजूद थे। पूछा उसने महेंद्रगढ़, तो क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है स्वतंत्रता के बाद हरियाणा के कौन से जिले का गठन किया गया 1948 में, तो जवाब क्या होगा? महेंद्रगढ़। और हमारा जींद जिला कब बना? 1966 में। अब पढ़ते हैं सभी जिलों के बारे में, जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं डिस्ट्रिक्ट के ऊपर वो तमाम हम डिस्कस करेंगे। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। चलिए देखिए आगे बढ़ते हैं। अब ये क्वेश्चन हमारा क्लैरिफाई हो चुका है। 2005 में आपको बताऊंगा मेवात जिला बना और 2016 में 22वां जिला बना कौन सा? चरखी दादरी। देखिए आज का लेक्चर हम शुरू करते हैं। जब हरियाणा का गठन हुआ तो इसमें सात जिले थे। वो सात जिले कौन से थे उनको याद करना बड़ा इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, कई बार पेपर में आ जाता है कि गठन के समय कौन सा जिला नहीं था। तो देखिए आप सब जानते हो 370, धारा 370 जब थी, धारा 370 के रहते भारत का कोई नागरिक जम्मू कश्मीर को छोड़कर कह लीजिए बाकी राज्यों का कोई नागरिक जम्मू कश्मीर में घर नहीं बना सकता था। 370 खत्म करने के बाद जम्मू कश्मीर में घर बनाना सभी के लिए क्या हो गया? आसान। तो देखिए गठन के समय हरियाणा गठन के समय यानी कि कब की बात कर रहे हैं? एक नवंबर 1966 की। कितने जिले थे? सात जिले थे। और देखिए जब गठन हुआ वो जिले कौन-कौन से थे? अंबाला, करनाल, जींद, हिसार, रोहतक, महेंद्रगढ़ और गुरुग्राम। ये सात जिले थे। इनको याद करने की एक आसान सी ट्रिक आपको बताता हूँ। 370 खत्म करने के बाद जम्मू कश्मीर में घर बनाना सभी के लिए क्या हो गया? आसान। यानी कि जम्मू कश्मीर में घर गठन के समय सात जिलों की ट्रिक है। तो सात जिले जो गठन के समय थे, जेके में घर, आप ऐसे याद कर सकते हो। जम्मू कश्मीर में घर जैसे बनता है जींद, जिसको दुग्ध नगरी मिल्क सिटी भी कहा जाता है, वीटा प्लांट, लक्ष्य मिल्क प्लांट, इसके अलावा कैटल फीड प्लांट, चमड़े की सफाई का कार्य यहाँ पर होता है। और हरियाणा के सात जिलों को टच करता है कौन सा? जींद। हरियाणा के सर्वाधिक जिलों को स्पर्श करने वाला जिला कौन सा है? जींद। और सबसे बड़ी बात है, इसको हरियाणा का दिल या हृदय कहा जाता है। यानी कि हम कहाँ रहते हैं? हरियाणा के दिल में रहते हैं, हृदय में रहते हैं, जींद के अंदर। तो जींद जिला था, कैसे बनता है क्या? करनाल, कर्ण नगरी जिसे कहा जाता है, करनाल, राजा कर्ण ने इसको बसाया था, करनाल। हरियाणा का पेरिस इसे कहा जाता है, हरियाणा का सबसे साफ स्वच्छ शहर और सुनियोजित तरीके से बसाया गया हरियाणा का पहला जिला है कौन सा? करनाल। इसको धान का कटोरा भी कहते हैं क्योंकि सबसे अधिक चावल करनाल के अंदर होता है। एनडीआरआई यहाँ पर है। इसके अलावा इसको जूता सिटी भी कहते हैं, सूज सिटी कह लीजिए। लिबर्टी सूज के लिए फेमस है कौन सा? करनाल। में से बनता है क्या? महेंद्रगढ़। महेंद्रगढ़ हरियाणा का सबसे दक्षिणी पश्चिमी छोर पर बसा जिला, जिसने राजस्थान, जिसको राजस्थान ने तीन ओर से घेर रखा है महेंद्रगढ़। और हरियाणा में सबसे अधिक खनिज कौन से जिले में है? महेंद्रगढ़ के अंदर है। महेंद्रगढ़ को हम खनिजों का शहर भी कहते हैं। खनिज जैसे लोहा है, तांबा है, टीन है, अबरख है, चूना पत्थर, स्लेट पत्थर, इसके अलावा मार्बल महेंद्रगढ़ में बहुत ज्यादा है। ठीक है, खनिजों का शहर कह लीजिए। महेंद्रगढ़ का पहले नाम कानोड़ था और जींद का पहले नाम क्या था? जयंती नगरी कह लीजिए। कानोडिया ब्राह्मणों ने महेंद्रगढ़ को बसाया था, इसी वजह से इसका नाम कानोड़ था। बाद में इसका नाम क्या पड़ गया? महेंद्रगढ़। जे से क्या बनता है? जी से बनता है, इस जी से बनता है गुरुग्राम। गुरुग्राम हरियाणा का दूसरा सबसे बड़ा शहर, हरियाणा की साइबर सिटी, इसके अलावा मनोरंजन सिटी, कॉल सेंटर कैपिटल कह लीजिए, मॉल सिटी कह लीजिए, इसके अलावा मॉल कैपिटल कह लीजिए क्योंकि सबसे बड़ा मॉल गुरुग्राम के अंदर है। सौर ऊर्जा का हब कह लीजिए किसको? गुरुग्राम को। डिटेल से पढ़ेंगे इन सब के बारे में। एच से बनता है हिसार।
हिसार जिसको स्टील सिटी या इस्पात सिटी भी कहा जाता है, उत्तर भारत की स्टील सिटी हिसार को कहा जाता है, लेकिन पूरे भारत की स्टील सिटी कौन सी है? जमशेदपुर है। हरियाणा की स्टील सिटी, मैग्नेट सिटी और एच यूनिवर्सिटी यहाँ पर है। और हिसार एशिया की सबसे बड़ी ऑटो मार्केट भी कहाँ पर है? हिसार के अंदर है। और सबसे बड़ा कैटल फार्म कह लीजिए कहाँ पर है? हिसार के अंदर। ऐसे बनता है क्या? अंबाला। अंबाला जिसको मैंगो सिटी भी कहते हैं, वैज्ञानिक नगरी भी कहा जाता है इसे। वैज्ञानिक उपकरण बहुत ज़्यादा बनते हैं अंबाला के अंदर, और इसको मिक्सी सिटी भी कहा जाता है, अपरेटस सिटी भी कहा जाता है अंबाला को। आर से बनता है क्या? रोहतक। हरियाणा की राजनीतिक राजधानी रोहतक। एजुकेशन का हब है कौन? रोहतक। देखिए एजुकेशन सिटी तो सोनीपत है, लेकिन एजुकेशन का हब क्या है? रोहतक है। रेवड़ी और गच्चक के लिए फेमस कौन है? रोहतक। तो गठन के समय हरियाणा में सात जिले थे। याद करने की ट्रिक है बड़ी आसान सी, जेके में घर। तो आपसे पूछेगा इनमें से कौन सा जिला जो गठन के समय नहीं था, ऐसे ऑप्शन आ गया हिसार, बी कुरुक्षेत्र, सी गुरुग्राम और डी जींद। हरियाणा गठन के समय कौन सा जिला नहीं था? तो याद कैसे कर सकते हो इसको आप, इस क्वेश्चन को सोल्व कैसे कर सकते हो इस ट्रिक के बेस पर। जेके में घर, याद रखना ये जिले कब थे? उन एक नवंबर 1966 को हरियाणा गठन के समय हरियाणा में सात जिले थे। और देखिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या बन जाएगा आपका? कुरुक्षेत्र, क्योंकि हिसार था उस समय, गुरुग्राम भी था और जींद भी था, कुरुक्षेत्र नहीं था कह लीजिए गठन के समय। अब आगे बढ़ते हैं, फिर क्वेश्चन पूछता आपसे, हरियाणा गठन के बाद कौन से जिलों का निर्माण किया गया? हरियाणा गठन के बाद कौन से जिलों का निर्माण किया गया? हरियाणा गठन के बाद कौन से जिले बने? देखिए गठन के बाद 1972 में दो जिलों का निर्माण किया गया और वो तारीख थी कौन सी? 22 दिसंबर 1972। 22 दिसंबर 22 दिसंबर 1972 को दो जिलों का निर्माण किया गया, एक तो भिवानी और दूसरा सोनीपत। 22 दिसंबर 1972 को दो जिले बनाए गए, कौन कौन से? एक भिवानी, दूसरा सोनीपत। अब इसको याद कैसे करोगे, थोड़ा सा पहले बता देता हूं। भिवानी जिला कहां से बना? देखिए हिसार का पड़ोसी है, हिसार से कौन सा जिला बनाया गया? भिवानी। हिसार का विभाजन करने के बाद 1972 में जो जिला कौन सा बना? भिवानी। और सोनीपत जिले का निर्माण कहां से हुआ, आपसे पूछेगा। सोनीपत जिला जो है वो कौन से जिले से अलग किया गया? देखिए ये, ये रहा रोहतक, और रोहतक से अलग कौन सा हुआ? सोनीपत।
अब पेपर में इस तारीख को कैसे याद करोगे? बड़ा आसान सा है। देखिए, अगर मैं इसको ऐसे लिखूं, 22 दिसंबर, दिसंबर कौन सा महीना होता है? बारहवां, उन्नीस सौ बहत्तर। अब देखो, ये जो तीन फ्रैक्शन लिखे हैं मैंने, ये जो तारीख है पूरी कह लीजिए, उन्नीस सौ बहत्तर में भी दो आया है, बारह में दो है, और इसके अलावा यहाँ भी दो है। दो के ऊपर, टू के ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस कर रखा है। इस तारीख में दो का योगदान बहुत ज़्यादा है, दो के ऊपर ज़्यादा जोर दे रखा है। और देखिए, जो दो होता है, दूसरा अक्षर इंग्लिश अल्फाबेट के अंदर दूसरा अक्षर कौन सा होता है? बी। अंग्रेजी में सेकंड जो अल्फाबेट होता है वो कौन सा होता है? बी। और बी से क्या बनता है? भिवानी। बी से क्या बनता है? भिवानी। तो आप या इस दो से याद कर सकते हो। अब दो को इंग्लिश में क्या बोलते हैं हम? सेकंड बोलते हैं, दूसरा कह लीजिए। दो को हम क्या बोल सकते हैं? सेकंड भी बोल सकते हैं। और सेकंड का क्या निकाल लिया हमने? सेकंड का एस निकाल लिया। सेकंड का पहला अल्फाबेट कौन सा है? एस। और एस से क्या बन गया? सोनीपत। तो देखिए, रट्टा नहीं मारना, इस डेट के अंदर ही सब कुछ छिपा हुआ है। भिवानी किससे बनता है? बी से बनता है, और बी दूसरा अल्फाबेट है। अब देखिए, दो यहाँ भी है, यहाँ भी दो, यहाँ भी दो। याद करने का तरीका बता रहा हूं आपको। तो बी से बन गया भिवानी। अब देखो, इस दो को हम क्या लिख सकते हैं? दो को सेकंड भी बोल सकते हैं, दूसरा। और सेकंड का एस निकाल लिया, एस से क्या बन गया? सोनीपत। भिवानी, जिसको भारत की छोटी काशी कहा जाता है, हरियाणा की काशी कहा जाता है, मंदिरों की अधिकता के कारण भिवानी को मंदिरों का शहर भी कहा जाता है। भिवानी को मंदिरों का हम शहर भी बोल सकते हैं। और जो सोनीपत है, इस सोनीपत को हम साइकिल सिटी भी बोल सकते हैं, सोनीपत को एजुकेशन सिटी भी कहा जाता है। तो 22 दिसंबर उन्नीस सौ बहत्तर को दो जिले बने, कौन से? भिवानी और सोनीपत। अब देखिए, उन्नीस सौ तिहत्तर में, अगले साल उन्नीस सौ तिहत्तर में एक जिले का गठन किया गया, दसवां जिला। और वो दसवां जिला कौन सा था, कैसे उसको याद करोगे? देखिए, मैंने अभी बताया 22 दिसंबर, 22 दिसंबर उन्नीस सौ बहत्तर, 22 दिसंबर उन्नीस सौ बहत्तर को भिवानी बी एस, भिवानी और सोनीपत बने। ये देखो, टू सेकंड अल्फाबेट कौन सा होता है? बी। और सेकंड को हम क्या बोलते हैं? एस, दूसरा कह लीजिए, भिवानी और सोनीपत। अब इन सब के अंदर मैं एक एक जोड़ दूं, इसमें एक जोड़ दिया, इसमें भी एक जोड़ दिया और इसमें भी एक जोड़ दिया, तो ये क्या बन गया? तेईस बन गया। और दिसंबर से अगला महीना कौन सा होता है? जनवरी। और बहत्तर प्लस एक कितना होता है? उन्नीस सौ तिहत्तर। तो तेईस जनवरी उन्नीस सौ तिहत्तर को हरियाणा का दसवां जिला बनाया गया। और दसवां जिला कहां से बनेगा? दसवां जिला बनाया गया करनाल से। करनाल से किसका निर्माण किया गया? कुरुक्षेत्र का। तो तेईस जनवरी उन्नीस सौ तिहत्तर को कौन सा जिला बना? अपना कुरुक्षेत्र।
और कुरुक्षेत्र का गठन कौन से जिले से किया गया? करनाल से। वो तमाम बातें मैं ज्योग्राफी में बताऊंगा, ज्योग्राफी में भी हम पढ़ेंगे, थोड़ा डिटेल से पढ़ेंगे इनको, डिस्ट्रिक्ट वाइज भी हम पढ़ेंगे, जीएस कह लीजिए। 23 जनवरी 1973 को कुरुक्षेत्र का निर्माण हुआ और कहाँ से अलग किया गया? इसको अलग किया गया कहाँ से? करनाल से। कुरुक्षेत्र जिला कहाँ से बना? करनाल से बना। अब इसको याद कैसे करोगे, डेट को याद कैसे करोगे? देखिए, कुरुक्षेत्र के से स्टार्ट होता है, इंग्लिश में लिखें तो, और देखो करनाल भी के से स्टार्ट होता है। के का निर्माण किससे हुआ है? के से हुआ है। अब इस तारीख को कैसे याद करोगे? देखिए 23 जनवरी, यहां भी 3 आया है और यहां भी 3 आया है, यानी कि 3 के ऊपर फोकस कर रखा है। और कुरुक्षेत्र का जो के है इसके अंदर भी 3 डंडे लगे हुए हैं, 3 रेखाएं हैं, 1 2 3, 3 रेखाएं हैं, के के अंदर 3 रेखाएं हैं और इस के से इसको आप इंटरलिंक कर सकते हो। तो देखो पेपर में क्वेश्चन ऐसे आ जाता है कि कुरुक्षेत्र जिला कब बना? 1972, 1973, 1975 और 2005। कुरुक्षेत्र जिला कब बना? अब बड़ा आसान है, अगर मेरी बात को आप याद रखोगे। के के अंदर 3 रेखाएं हैं, 3 डंडे लगे हुए हैं और 3 इस तारीख के अंदर भी 3 दो बार आया, फोकस किया गया 3 के ऊपर कह लीजिए। अब आप देखोगे जैसे पेपर में आया कुरुक्षेत्र जिला कब बना, अब के के अंदर आपको बता दिया मैंने कि के के अंदर 3 डंडे लगे हुए हैं, 1 2 3, यानी कि 3 आना चाहिए और 3 सिर्फ और सिर्फ किसके अंदर है? इस डेट के अंदर। तो आंसर क्या बन जाएगा? 1973। तो आप ऐसे याद करोगे। और कुरुक्षेत्र का गठन जो है वो कौन से जिले से किया गया? करनाल जिले से। कुरुक्षेत्र जिसको हम धर्म नगरी भी बोलते हैं, तीर्थराज भी कहा जाता है, 360 तीर्थों की वजह से प्रसिद्ध है। और महाभारत का प्रसिद्ध युद्ध जो 18 दिन चला था वो कहाँ लड़ा गया? कुरुक्षेत्र के अंदर ही लड़ा गया कह लीजिए। आगे बढ़ते हैं। ठीक 2 साल के बाद 1975 को हरियाणा का सबसे पश्चिमी जिला बना, जहां सबसे अधिक गेहूं और सबसे अधिक क्या होती है? कपास होती है, जिसको हम संतों की नगरी भी कहते हैं। तो देखिए आगे बढ़ते हैं। एक सितंबर, एक सितंबर 1975, 1 सितंबर 1975 को जिला बनाया गया कौन सा? सिरसा। और देखिए सिरसा जिला जो है हरियाणा गठन के समय सबसे बड़ा जिला कौन सा होता था? हिसार। हिसार से अलग किया गया, हिसार से अलग किया गया किसको? सिरसा को। जो सिरसा जिला अलग हुआ है ये किससे अलग हुआ है? हिसार से।
और सिरसा हरियाणा का सबसे पश्चिमी जिला है। सबसे अधिक गेहूं, सबसे अधिक कपास यहाँ होता है। संतों की नगरी से कहते हैं डेरों की भूमि इसे कहा जाता है। डेरा सच्चा सौदा यहीं पर है कह लीजिए। इसको सरस्वती नगर भी कहा जाता है, सरस्वती नगरी सॉरी। और इसके अलावा इसको वन नगरी भी कहा जाता है सिरसा। अब इसको कैसे याद करोगे? 1 सितंबर 1975 को सिरसा बना। अब देखिए थोड़ा सा ध्यान से इस डेट को कैसे याद कर सकते हो आप। सिरसा जो है वो एस से लिखा जाता है, ऐसे सिरसा लिखा जाता है। और ये एस जो है, हम जैसे 1975 है, बचपन में इस फाइव को ऐसे भी लिख देते थे, तो इस फाइव से याद करोगे क्या, फाइव को एस की तरह लिख देते थे, एस से क्या बन गया सिरसा। 1975 में पीछे पाँच आया है और पाँच को हम एस की तरह लिख देते हैं, एस से क्या बन जाता है सिरसा। फिर आप वैसे भी याद कर सकते हो एक सितंबर 1975 को ये सिरसा बना। बहुत सारी किताबों में 26 अगस्त 1975 भी लिखा है, लेकिन एचएसएससी ने क्या माना है, 1 सितंबर 1975 माना है, जो ऑफिशियल नोट वो है कह लीजिए रिकॉर्ड। अब इसको डेट को कैसे याद करोगे आप, जैसे वन हो गया और नौवां महीना कौन सा होता है, सितंबर, तो आप ऐसे भी याद कर सकते हो 1975 एक नौ से क्या बन गया सितंबर, 1 सितंबर 1975 को कौन सा जिला बना, सिरसा जिला बना, जो वर्तमान में हरियाणा के अंदर क्षेत्रफल के अनुसार सबसे बड़ा जिला है, जिसका क्षेत्रफल कितना है बयालीस सौ सत्तर स्क्वायर किलोमीटर जिसका क्षेत्रफल है। तो सिरसा जिला का निर्माण कहां से किया गया, हिसार से किया गया। दोस्तों आप इसको नोट भी कर सकते हो। अब हम आगे बढ़ते हैं। ठीक चार साल के बाद एक जिला और बना जो बाबा फरीद के नाम पर बसा है। जिले का नाम क्या है, फरीदाबाद। और फरीदाबाद को गुरुग्राम से अलग किया गया, फरीदाबाद को गुरुग्राम से अलग किया गया। तो फरीदाबाद कब बना, 15 अगस्त उन्नीस सौ उनासी को। 15 अगस्त उन्नीस सौ उनासी को फरीदाबाद जिला बना। फरीदाबाद जनसंख्या के अनुसार हरियाणा का सबसे बड़ा शहर है फरीदाबाद। एरिया के सॉरी जनसंख्या के अनुसार सबसे बड़ा शहर कौन सा है, फरीदाबाद। बाबा फरीद के नाम पर यह नाम पड़ा है। हरियाणा की औद्योगिक नगरी भी इसे कहा जाता है। और हरियाणा की सबसे बड़ी मलिन बस्ती जो स्लम एरिया है वो हरियाणा का सबसे बड़ा कहाँ पर है, फरीदाबाद के अंदर ही है। 15 अगस्त उन्नीस सौ उनासी को फरीदाबाद जिला बनाया गया। और फरीदाबाद को किससे अलग किया गया, गुरुग्राम से। फरीदाबाद को किससे अलग किया गया, गुरुग्राम से अलग किया गया। फिर देखिए एचएसएससी ने एक पेपर में पूछा किस वर्ष हरियाणा में सर्वाधिक जिलों का निर्माण किया गया, कौन सा वो वर्ष था जिसमें सबसे अधिक जिलों का निर्माण किया गया। ईयर वो पूछ लेता है बहुत बार। तो देखिए आगे बढ़ते हैं।
वो कौन सा वर्ष था, वो कौन सा ईयर था जिस साल सबसे अधिक जिलों का निर्माण हुआ था? और वो ईयर था कौन सा? उन्नीस सौ निवासी, 1989। उन्नीस सौ निवासी हमारे जीवन में बड़ा महत्वपूर्ण वर्ष है, कह लीजिए उन्नीस सौ निवासी भारतीय संविधान, इतिहास, राजनीति के अंदर, क्योंकि उन्नीस सौ निवासी को आप ऐसे भी याद कर सकते हो, उन्नीस सौ निवासी से पहले वोट डालने की न्यूनतम उम्र कितनी होती थी? 21 वर्ष। और उन्नीस सौ निवासी में इकसठवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ निवासी के द्वारा वोट डालने की न्यूनतम उम्र को 21 से घटाकर कितना कर दिया गया? 18 कर दिया गया। यानी कि बहुत बड़ी कृपा हुई। और वैसे भी हरियाणा सरकार ने कृपा की हम पर, कितने जिले बनाए? चार जिलों का निर्माण हुआ कब? उन्नीस सौ निवासी में। तो कृपा से आप याद कर सकते हो इसको। एक नवंबर हरियाणा दिवस के मौके पर एक नवंबर उन्नीस सौ निवासी को, एक नवंबर उन्नीस सौ निवासी को हरियाणा सरकार ने कृपा की। आप इसको कृपा से याद कर सकते हो, के आर पी वाई ए, आप ऐसे याद कर सकते हो। कैसे बना कैथल? कैथल जिसको गुरुद्वारों का शहर, हनुमान की जन्म स्थली भी कहा जाता है, नवग्रह कुंडों के कारण इसको भी छोटी काशी कहा जाता है। कैथल कपिस्थल भी इसे कहा जाता है। कैथल जिला कहां से बना? कुरुक्षेत्र से। कैथल जिले का निर्माण कहां से किया गया? कुरुक्षेत्र से। कुरुक्षेत्र जिले से कैथल का निर्माण कब किया गया? कब? एक नवंबर उन्नीस सौ निवासी को। तो कैथल जिला कब बना? एक नवंबर उन्नीस सौ निवासी को। और कैथल कहां से अलग किया गया? कुरुक्षेत्र से अलग किया गया। फिर देखिए आर से बनता है क्या? रेवाड़ी। आर से क्या बनता है? रेवाड़ी। रेवाड़ी जो जिला है वो कहां से अलग किया गया? गुरुग्राम से अलग किया गया। किसको? रेवाड़ी को। रेवाड़ी जो है, रेवाड़ी को हम अहीरवाल का लंदन भी कहते हैं, सैनिकों का घर भी इसे कहते हैं, वीर भूमि भी इसे कहते हैं। रेवाड़ी को पित्तल नगरी या ब्रास सिटी ऑफ हरियाणा भी कहा जाता है। जो रेवाड़ी है, रेवाड़ी का गठन किससे किया गया? गुरुग्राम से। गुड़गांव इसे पहले कहा जाता था। इससे किसको अलग किया गया? रेवाड़ी को। पी से क्या बन गया? पानीपत। पानीपत एक ऐसा जिला है जिसका निर्माण दो बार हुआ है। और देखिए हरियाणा पुलिस सब इंस्पेक्टर के पेपर में क्वेश्चन पूछा गया था, ऐसा कौन सा जिला जिसका गठन दो बार हुआ है? हरियाणा में एकमात्र जिला जिसका दो बार गठन किया गया, दो बार निर्माण किया गया, वो जिला कौन सा था? पानीपत। और पानीपत जिला किससे बना? करनाल से। पानीपत जिला किससे अलग हुआ? करनाल से। कब? एक नवंबर उन्नीस सौ निवासी को। लेकिन दो बार इसका गठन होगा, मैं आपको बताऊंगा। तो करनाल से क्या बना? पानीपत। वाई ए, वाई ए से क्या बनता है? यमुनानगर। तो कृपा से आप याद कर सकते हो इसको, यमुनानगर। और यमुनानगर जो जिला है इसका निर्माण किससे किया गया? अंबाला से। अंबाला से कौन सा जिला अलग किया गया? यमुनानगर। कब? एक नवंबर उन्नीस सौ निवासी को अंबाला से अलग क्या हुआ? यमुनानगर।
अब देखो दोस्तों, पेपर में जो क्वेश्चन आता है, ट्रिक से आप याद तो कर सकते हो चीजों को, लेकिन एग्जाम के अंदर ट्रिक लंबे समय तक याद नहीं रहती, लेकिन एग्जाम के अंदर ट्रिक के बेस पर आप क्वेश्चन नहीं कर सकते। जब तक आप शब्दों के साथ नहीं खेलोगे, जब तक आप कॉन्सेप्ट को नहीं पकड़ोगे, तब तक पेपर के अंदर क्वेश्चन को ढंग से नहीं कर पाओगे। ऐसा कौन सा जिला है जिसका गठन दो बार हुआ? अब इसके लिए एक बेहतरीन ट्रिक बताता हूं। आप कृपा वाली ट्रिक की बजाय ये वाली ट्रिक याद कीजिए। देखो, जिसको याद करना ये भी कर सकता है, लेकिन मैं आपको ये कहता हूं आप ये वाली याद करना। एक नवंबर उन्नीस सौ निन्यासी को चार जिलों का निर्माण हुआ था। सबसे अधिक जिलों का निर्माण किस वर्ष हुआ था? उन्नीस सौ निन्यासी को हुआ था, उन्नीस सौ निन्यासी में हुआ था। और आप ये ट्रिक याद कीजिए, जो ट्रिक है ये कर पापा। अब बताता हूं ये क्यों याद करना चाहिए। आप इस ट्रिक की बजाय ये ट्रिक कीजिए, ये पेपर सोल्व करवा सकते हैं। सब इंस्पेक्टर के पेपर में जो क्वेश्चन पूछा गया था वो इसी ट्रिक से सोल्व हो सकता है। देखिए मैं इसको डिकोड करता हूं। ये से बन गया यमुनानगर, यमुना नगर जिसको कुरुक्षेत्र से अलग किया गया। यमुनानगर को हम पेपर सिटी भी कहते हैं। यमुनानगर हरियाणा का सबसे पूर्वी जिला है और सबसे अधिक गन्ना इसमें होता है। कै जो है कैसे बन गया क्या? कैथल। रे से क्या बन गया? रेवाड़ी। तीन जिले हो गए। आप देखिए जो पा है, इस पा से क्या बनता है? पानीपत। अब इस ट्रिक के अंदर पा दो बार आए, यानी कि पानीपत दो बार बनेगा। देखिए दोस्तों, ये ट्रिक याद करने का फायदा यह है, ये कर पापा एक नवंबर उन्नीस सौ निन्यासी को जो चार जिले बने उनको याद करने की ट्रिक है। लेकिन क्वेश्चन पेपर में ये पूछा गया था कौन सा जिला ऐसा जिसका गठन दो बार किया गया था। तो देखिए इस ट्रिक में दो बार क्या है? पानीपत। तो पानीपत एक ऐसा जिला है, हरियाणा का एकमात्र जिला जिसका गठन दो बार किया गया। अब इसको समझाता हूं मैं आपको कैसे। पानीपत अलग कहां से हुआ था? करनाल से अलग किया गया था। हरियाणा का जो पेरिस है उससे पानीपत को अलग किया गया था। पानीपत <clears throat> जिसको हम पेट्रोकेमिकल हब कहते हैं, वीवर्स नगरी भी बोलते हैं, बुनकरों का शहर बोलते हैं इसको, बुनकरों की नगरी कह लीजिए। आर्मी को सबसे ज्यादा कंबल यहीं से सप्लाई होते हैं, पानीपत से कह लीजिए। देखिए पानीपत जो जिला बना करनाल से, एक नवंबर उन्नीस सौ निन्यासी को करनाल से इसको अलग किया गया। जो पानीपत है, पानीपत को अलग किससे किया गया? करनाल से। पानीपत को करनाल से अलग किया गया। करनाल से अलग कब किया गया? एक नवंबर उन्नीस सौ निन्यासी को। एक नवंबर उन्नीस सौ निन्यासी को पानीपत को करनाल से अलग कर दिया गया, ठीक है। लेकिन दोबारा से उन्नीस सौ इक्यानवे में पानीपत को दोबारा से करनाल में मिला दिया गया।
24 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे को पानीपत दोबारा से किसमें मिल गया? करनाल के अंदर मिल गया। पानीपत को दोबारा से करनाल में मिला दिया गया कब? पानीपत को दोबारा से करनाल में मिला दिया गया कब? 24 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे को। उन्नीस सौ इक्यानवे पानीपत दोबारा से करनाल में मिला दिया गया। लेकिन 1 जनवरी उन्नीस सौ बानवे को फिर से पानीपत को अलग किया गया। 1 जनवरी उन्नीस सौ बानवे को पानीपत फिर से अलग कर दिया गया किससे? करनाल से। तो देखिए दो डेट है, एक ये वाली एक ये वाली। पानीपत एक ऐसा जिला है भारत हरियाणा का जिसका गठन दो बार किया गया। एक नवंबर उन्नीस सौ निन्यानवे को गठन हुआ किससे? करनाल से अलग किया गया, लेकिन उन्नीस सौ इक्यानवे में दोबारा फिर करनाल में मिला दिया गया। लेकिन अगले साल उन्नीस सौ बानवे में एक जनवरी उन्नीस सौ बानवे में पानीपत को फिर से अलग किया गया। तो पानीपत एक ऐसा जिला है जिसका गठन दो बार हुआ है। और याद करने की ट्रिक आपको बता दी कौन सी, ये कर पापा, ये वाली जबरदस्त है, इससे आप क्वेश्चन कर सकते हो। पापा दो बार पाया है, यानी कि पानीपत का निर्माण कितनी बार हुआ है? दो बार। और देखिए पेपर में अगर पूछे पानीपत जिला कब हुआ बना, तो यही वाला आंसर मानती है एसएससी, ये वाला ऑप्शन ज्यादा देती है। तो जो पानीपत है, पानीपत की दो डेट आ रही है हमारे सामने। पहले इसको एक नवंबर उन्नीस सौ निन्यानवे को अलग किया गया करनाल से, फिर इसको अलग किया गया एक जनवरी उन्नीस सौ बानवे को। तो पानीपत का गठन दो बार हुआ। पानीपत वो जगह है जहां पर ऐतिहासिक तीन लड़ाइयां लड़ी गई हैं। पानीपत के तीन युद्ध हुए, पहला युद्ध 1526 में, दूसरा छप्पन में और तीसरा 1761 में हुआ था। आगे बढ़ते हैं। इसके बाद बात करते हैं अब हमारे अगले जिले के बारे में। पंचकूला जो जिला है, उन्नीस सौ पचानवे में पंचकूला जिला बनाया गया। पंचकूला को अलग किससे किया जाएगा? पंचकूला जिला अलग किया गया किससे? अंबाला से। अंबाला से अलग करके पंचकूला जिला बनाया गया। पंचकूला जिसको हम नैनो सिटी कहते हैं, हरियाणा का सबसे उत्तरी जिला है कौन सा? पंचकूला। और हरियाणा का एकमात्र जिला जो चंडीगढ़ को टच करता है वो कौन सा है? पंचकूला। तो देखिए <clears throat> तारीख थी 15 अगस्त उन्नीस सौ पचानवे। 15 अगस्त उन्नीस सौ पचानवे को एक नया जिला बनाया गया, कौन सा? पंचकूला। नैनो सिटी कह लीजिए, जो ट्राई सिटी में भी आता है पंचकूला, जहां पर एचएसएससी और एचपीएससी का ऑफिस भी कह लीजिए, हेडक्वार्टर कह लीजिए पंचकूला। पंचकूला अलग किससे किया गया? पंचकूला को अलग किया गया किससे? अंबाला से। अंबाला से अलग करके उन्नीस सौ पचानवे में कौन सा जिला गया बनाया गया? पंचकूला बनाया गया। अब इस पंचकूला की तारीख कैसे याद करोगे आप? देखिए इस तारीख को, वैसे तो वैसे ही फेमस है ये 15 अगस्त, हमारा स्वतंत्रता दिवस है 15 अगस्त, ऐसे भी याद कर सकते हो आप। लेकिन फिर भी आप देखिए इसको 15 अगस्त उन्नीस सौ पिचानवे। अब इस तारीख के अंदर दो बार पंच आया है, पाँच आया पाँच कितनी बार आया है? दो बार। और पाँच से क्या बनता है? पंच। यानी कि पंच के ऊपर बहुत ज्यादा फोकस किया किया गया है और उसी पंच से क्या बना है? पंचकुला। क्योंकि इस तारीख के अंदर पाँच कितनी बार आता है? दो बार। देखो ऐसे बहुत सारी तारीखें मिलेंगी आपको। उन्नीस सौ पिचानवे पेपर में ऐसे मिलेगा, पंद्रह अगस्त पंचकुला कब बना? उन्नीस सौ पिचानवे। फिर ए ऑप्शन बी ऑप्शन ऐसे ही मिल सकता आपको कि पंद्रह अगस्त 2008, ये भी मिल सकता है चार अप्रैल 2005, और डी ऑप्शन एक सितंबर 1975। अब देखिए दोस्तों, जो मैंने कहा उसी के दम पर आप क्वेश्चन को कर सकते हो। पंचकुला जिला कब बना, ये चार ऑप्शन है। मैंने आपको बताया पाँच दो बार आना चाहिए, डबल पंच होना चाहिए। आप देखो पाँच यहाँ भी है और यहाँ भी है। अब इन चारों के अंदर पाँच दो बार कहीं भी नहीं आ रहा, पाँच यहाँ भी है यहाँ भी है, बिल्कुल है, इसमें एक बार है, दूसरी बार कहीं नहीं है। इसमें भी चेक कर लो आप, एक बार पाँच है, लेकिन ये ऐसी तारीख है जिसमें पाँच यहाँ भी है और यहाँ भी है, पंचकुला, जिसमें पंच डबल पंच आना चाहिए। तो पंचकुला जिला जिसको नैनो सिटी कहते हैं, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पिचानवे को बना और इसको अंबाला से अलग करके बनाया गया। आगे बढ़ते हैं। ठीक दो साल के बाद उन्नीस सौ सतानवे को, पंद्रह जुलाई उन्नीस सौ सतानवे को दो जिलों का निर्माण किया गया। उन्नीस सौ सतानवे में दो जिलों का निर्माण हुआ। तारीख थी पंद्रह जुलाई, पंद्रह जुलाई उन्नीस सौ सतानवे। पंद्रह जुलाई उन्नीस सौ सतानवे को दो जिले बने। कौन कौन से? एक जिला बना कौन सा? <clears throat> Fatehabad, Fatehabad जिसको फिरोज शाह तुगलक ने बसाया था और फतेहाबाद नाम फिरोज शाह तुगलक के बेटे फतेह खां के नाम पर पड़ा था, फतेहाबाद। और फतेहाबाद को किससे अलग किया गया? जो फतेहाबाद है इसको अलग किया गया किससे? हिसार से। फतेहाबाद को हिसार से अलग किया गया क्योंकि गठन के समय हिसार सबसे बड़ा जिला होता था। तेरह हजार आठ सौ इक्यानवे वर्ग किलोमीटर हिसार का एरिया होता था हरियाणा गठन के समय। तो हिसार से अलग करके फतेह फतेहाबाद बनाया गया, जिसको पिंक सिटी कहा जाता है। महलों का शहर, पुरानी हवेलियाँ यहाँ पर हैं। यहाँ की चिल्ली झील बड़ी फेमस है, फतेहाबाद। दूसरा जो जिला बनाया गया उन्नीस सौ सतानवे में झज्जर, शहीदों का शहर या जिला कह लीजिए झज्जर। वही झज्जर जहाँ के बेरी कस्बे में हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री भगवत दयाल शर्मा का जन्म हुआ था, वो झज्जर से बिलोंग करते थे। झज्जर को जिला कहाँ से बनाया गया? झज्जर जिला बनेगा रोहतक से। रोहतक से कौन सा जिला बना? झज्जर कब बना? 15 जुलाई उन्नीस सौ सतानवे को। तो झज्जर को किससे अलग किया गया? रोहतक से अलग किया गया। रोहतक से अलग करके झज्जर जिला बना। तो 15 जुलाई उन्नीस सौ सतानवे को फतेहाबाद और झज्जर जिले दो जिले बने थे, कह लीजिए। आगे बढ़ते हैं। फिर इसके बाद 2005 में हरियाणा का 20वां जिला बना। 2005 में हरियाणा का 20वां जिला बना। 4 अप्रैल 2005 को 20वां जिला बनाया गया कौन सा? मेवात, जिसको आजकल नूह भी कहते हैं। लेकिन इसका पहले नाम क्या था? सत्यमेवपुरम था। थोड़ा सा आपको ऐतिहासिक बातें बताता हूं। हरियाणा के मुख्यमंत्री जो सबसे अधिक बार मुख्यमंत्री बने हैं, ओम प्रकाश चौटाला। जब ओम प्रकाश चौटाला मुख्यमंत्री होते थे तो उन्होंने एक रैली के अंदर 2 अक्टूबर 2004 को महात्मा गांधी जयंती के उपलक्ष्य में घोषणा की थी कि हम एक 20वां जिला बनाएंगे और जिले का नाम रखा जाएगा सत्यमेवपुरम, क्योंकि इस जिले का संबंध महात्मा गांधी से बहुत ज्यादा जुड़ा हुआ है। देश विभाजन, जब देश का विभाजन हो रहा था 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में, तो इस मेवात नूह के क्षेत्र में कह लीजिए, इस क्षेत्र में मेव नाम के मुस्लिम रहते हैं, मेव मुस्लिम रहते हैं, और उस समय वो देश से बाहर जा रहे थे। जब मेव मुस्लिम देश छोड़कर जा रहे थे तो महात्मा गांधी ने उनको रोका था कि आपको पूरी सुरक्षा दी जाएगी, आपको पूरे अधिकार दिए जाएंगे, आपको आगे बढ़ने के अवसर दिए जाएंगे, आप यहीं पर रह जाओ। तो महात्मा गांधी से जुड़ा होने की वजह से ओपी चौटाला ने कहा कि जैसे सरकार आएगी मेरी तो हम इसको सत्यमेवपुरम के नाम से जिला बनाएंगे। तो थोड़ी सी ऐतिहासिक बातें बताता हूं। 2 अक्टूबर 2004 को इसका क्या नाम रखा गया था? सत्यमेवपुरम, ओम प्रकाश चौटाला के द्वारा। परंतु ये उस समय जिला नहीं बन पाया था। लेकिन जब इलेक्शन होता है तो ओपी चौटाला चुनाव हार जाते हैं, तो कांग्रेस की सरकार आती है। भूपेंद्र सिंह हुड्डा हरियाणा के मुख्यमंत्री बनते हैं और भूपेंद्र सिंह हुड्डा देखते हैं कि जो सत्यमेवपुरम है, जिसको जिला बनाने की बात की जा रही थी, इस एरिया में मेव जो जाति है मुसलमानों की वो बहुत ज्यादा फैली हुई है और उस मेव की वजह से इसका नाम क्या रख दिया गया? मेवात। तो मेवात जिला कब बना? 4 अप्रैल 2005 को मेवात जिला बना दिया जाता है कांग्रेस सरकार के द्वारा, और मुख्यमंत्री कौन थे? भूपेंद्र सिंह हुड्डा। लेकिन मेवात एक ऐसा जिला था जो जिला होने के साथ जिला जरूर था लेकिन शहर नहीं था। मेवात एक क्षेत्र है। देखिए बाकी जिले हैं और शहर भी है। जींद जिला है, जींद शहर भी है, हिसार जिला है, हिसार शहर भी है, रोहतक जिला रोहतक शहर भी है, लेकिन मेवात नाम का हरियाणा में कोई शहर नहीं है। मेवात सिर्फ एक क्षेत्र था। और इस मेवात का हेडक्वार्टर कहाँ होता था? नूंह के अंदर। तो मनोहर लाल खट्टर सरकार ने 2016 में फैसला किया कि हेडक्वार्टर जब नूंह के अंदर है तो इसका नाम क्या रखा जाए? नूंह रखा जाए। तो 12 अप्रैल 2016 को इसका नाम बदल दिया गया क्या? नूंह। तो वर्तमान में इसको हम क्या बोलते हैं? नूंह। लेकिन जिला कब बना? याद रखना, मेवात या नूंह जिला कब बना? 20वां जिला 4 अप्रैल 2005 को बन गया था। लेकिन इसके तीन नाम हैं। 2004 में सत्यमेवपुरम चौटाला के द्वारा दिया गया, 2005 में बीपी हुड्डा के द्वारा मेवात, और 2016 में मनोहर लाल खट्टर ने इसको क्या नाम दे दिया? नूंह। नूंह हरियाणा का सबसे दक्षिणी जिला है। नूंह कह लीजिए हरियाणा का सबसे दक्षिणी जिला है नूंह, जहां पर मुस्लिम सबसे ज्यादा है। आप इसको नोट कर सकते हो। तो याद रखना मेवात जिला 20वां जिला बना था 4 अप्रैल 2005 को। लेकिन इसके नाम कितने? तीन नाम हैं, सत्यमेवपुरम, मेवात और नूंह। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। आगे बढ़ते हैं। हरियाणा का 21वां जिला फरीदाबाद से अलग करके 21वें जिले का गठन किया जाता है कब? 2008 में। 15 अगस्त 2008 को, 15 अगस्त 2008, 15 अगस्त 2008 को देश हरियाणा का 21वां जिला बना। कौन सा? पलवल। पलवल जिसको कॉटन सिटी भी कहा जाता है, लेकिन कॉटन सबसे ज्यादा कहाँ होता है? सिरसा के अंदर होता है। पलवल, पलवल जिला किससे अलग करके बनाया गया? पलवल को फरीदाबाद से अलग करके बनाया गया। फरीदाबाद, फरीदाबाद से एक नया जिला बनेगा कब? 15 अगस्त 2008 को हरियाणा का 21वां जिला कौन सा बना? पलवल। 21वां जिला कौन सा बना? पलवल। अब बात करते हैं हरियाणा का 22वां जिला। देखिए <clears throat> मैं आपको पहले एचएसएससी की डेट बता देता हूं। 22वां जिला बना चरखी दादरी। भिवानी का ज्यादातर भाग कुछ गांव महेंद्रगढ़ के, कुछ गांव रेवाड़ी के, लेकिन सबसे ज्यादा भाग जो है वो किसके लिए गए? भिवानी के लिए गए। भिवानी से अलग करके 22वां जिला बनाया गया कौन सा? चरखी दादरी। 1 दिसंबर जो एचएसएससी ने डेट मानी है वही लिखवा रहा हूं मैं। एक दिसंबर 2016 को बाईसवां जिला बना, बाईसवां जिला बना कौन सा? चरखी दादरी। चरखी दादरी। और चरखी दादरी को अलग किससे किया गया? भिवानी से अलग किया गया। चरखी दादरी को भिवानी से अलग करके एक नया जिला बनाया गया एक दिसंबर 2016 को। अब चरखी दादरी की डेट को लेकर बहुत ज़्यादा मतभेद है, किताबें कुछ कुछ बोलती है, लेकिन एचएसएससी क्या मानती है? हम आपको एक एरर फ्री कंटेंट देना चाहते हैं, जीरो एरर कह लीजिए, तो हम उसी के अकॉर्डिंग चलते हैं। देखिए बात है कब, 18 सितंबर 18 सितंबर 2016 को चरखी दादरी के अंदर रैली थी और हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने दादरी रैली में कहा कि आपके एरिया की एरिया के लोगों की 25 साल पुरानी मांग को हम पूरा करते हैं और चरखी दादरी को जिला बनाने की घोषणा करते हैं। तो 18 सितंबर 2016 को सिर्फ क्या हुई थी, घोषणा हुई थी। फिर एक महीने के बाद, सितंबर से अगला महीना का कौन सा होता है, अक्टूबर, 18 अक्टूबर 18 अक्टूबर 2016 को जो मनोहर लाल सरकार है, हरियाणा सरकार के जो कैबिनेट है, उसने इसको मंजूरी दे दी। कैबिनेट ने मंजूरी दी और ठीक एक महीने के बाद, अक्टूबर से अगला महीना कौन सा होता है, नवंबर, 16 नवंबर 2016 को जिला कौन सा बन गया, चरखी दादरी जिला बन गया। तो चरखी दादरी जिला कब बना, 16 नवंबर 2016 को। अब पिछली साल जो पेपर हुआ था क्लर्क का कह लीजिए, क्लरिकल पेपर हुआ था, उसमें ये डेट मानी है एचएसएससी ने 1 दिसंबर 2016, बिल्कुल सही है वो। 16 नवंबर 2016 ये भी डेट मानी, उससे पहले वाले पेपर में 16 नवंबर 2016 चरखी दादरी जिला बना। दोनों आंसर सही माने किसने, एचएसएससी ने। 16 नवंबर भी डेट सही मानी है और 1 दिसंबर भी। ऐसा क्यों है? 16 नवंबर 2016 को चरखी दादरी जिला बना, लेकिन आधार आधिकारिक रूप से इसको जो मान्यता दी गई वो कब दी गई, 1 दिसंबर 2016 को। तो जब भी पेपर में चरखी दादरी की बात आए तो ध्यान रखना दोनों डेट ही सही है इसकी। 16 नवंबर 2016 इनमें से एक ऑप्शन होगा 1 दिसंबर 2016। अगर दोनों ऑप्शन आ गए तो आप मान्यता किसको दोगे, प्रायोरिटी किसको दोगे, 1 दिसंबर 2016 को। तो ये थे 22 जिले। अब देखो मैं थोड़ा सा आपको बेसिक बातें और बताना चाहता हूं। 1 नवंबर 1966 को जब हरियाणा का गठन हुआ तो 1 नवंबर 1966 को सबसे बड़ा जिला कौन सा होता था? सबसे बड़ा जिला। हरियाणा गठन के समय सबसे बड़ा जिला होता था हिसार। तेरह हजार आठ सौ इक्यानवे वर्ग किलोमीटर इसका एरिया था। लेकिन वर्तमान में, अच्छा, सबसे छोटा जिला गठन के समय, सबसे छोटा जिला हरियाणा गठन के समय सबसे छोटा जिला कौन सा होता था? जींद। अब अगर मैं बात करूं वर्तमान की, वर्तमान में वर्तमान में सबसे बड़ा जिला कौन सा है? सिरसा, जिसका क्षेत्रफल बयालीस सौ सतहत्तर स्क्वायर किलोमीटर है। दूसरा बड़ा जिला कौन सा है? हिसार। तो सबसे बड़ा जिला वर्तमान में कौन सा है? सिरसा। और सबसे छोटा वर्तमान में कौन सा है? सबसे छोटा वर्तमान में फरीदाबाद। एरिया के अनुसार फरीदाबाद सबसे छोटा जिला है। और दूसरा छोटा जिला कौन सा है? पंचकुला। देखिए दोस्तों, हरियाणा सामान्य परिचय का ये दूसरा पार्ट था, बाकी दो पार्ट और बाकी हैं, वो नेक्स्ट वीडियोस में हम डिस्कस करेंगे। अब महामारी के दौरान आप सब जानते हो, आपकी सुरक्षा ही परिवार की सुरक्षा, समाज की सुरक्षा और देश की सुरक्षा है। इसलिए घर पर रहिए, सेफ रहिए, सुरक्षित रहिए, ज़्यादा से ज़्यादा एकांत में रहने का प्रयास कीजिए और फोकस कीजिए किसके ऊपर? सेल्फ स्टडी के ऊपर। देखिए, आपको एक चीज़ का ध्यान रखना चाहिए, आप ये मत समझिए कि जैसे ही सब कुछ स्मूथ होगा, जैसे ही महामारी ख़त्म होगी तब पेपर होंगे। विपदा कभी भी आ सकती है, मुसीबत कभी भी आ सकती है, पेपर कभी भी हो सकते हैं। और देखिए, जो बंदा समझ रहा है कि अब तैयारी करने का कोई फ़ायदा नहीं, हम बाद में तैयारी कर लेंगे, ये आप गलत फहमी में मत रहिएगा। जो बच्चा पेपर से दो तीन महीने पहले तैयारी करता है वो ज़्यादा कुछ नहीं कर पाता, लेकिन जो बच्चा छः महीने पहले, एक साल पहले तैयारी कर रहा है, लगातार मेहनत कर रहा है, वो बच्चा मेरिट में पास होता है। आप इसका उदाहरण देख सकते हो, जैसे इंडियन आर्मी है, आपने देखा होगा कभी हम अमेरिका के साथ संयुक्त अभ्यास करते हैं, कभी हम फ्रांस के साथ संयुक्त अभ्यास करते हैं, कभी हम चीन के साथ करते हैं, फिलहाल तो कटुता है दोनों के अंदर। इसके अलावा कभी जापान के साथ संयुक्त अभ्यास होता है हमारी आर्मी का। तो जो अभ्यास करती है हमारी आर्मी, वो क्या इसलिए करती है कि युद्ध कल होगा परसों होगा? और आपने देखा होगा युद्ध कभी होता भी नहीं है, लेकिन आर्मी तब भी क्या करती है, अपनी तैयारी करती है, क्योंकि युद्ध कभी भी हो सकता है। इसके लिए आर्मी क्या रहती है, तैयार रहती है, और सफलता उसी को मिलती है जो अपनी तैयारी को मुकम्मल रखता है, उसको बिल्कुल एग्जाम ओरिएंटेड रखता है। इन्हीं बातों के साथ आपसे रुखसत या विदा लेता हूँ। Thank you, bye bye.